नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh की मेन मेन न्यूज़ के बारे में चौबीस अप्रैल की। तो 21 Coronavirus के नए मरीज Himachal Pradesh में आ चुके हैं और 189 टोटल संक्रमित हो चुके हैं Coronavirus से Himachal Pradesh में। तो Himachal Pradesh में और क्या खास रहेगा, बसें कब से चलेगी, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर देश की बात करें तो देश में एक लाख इकतीस हज़ार के करीब करीब Coronavirus के मरीज हो चुके हैं। तो उससे पहले Himachal Pradesh की बात कर लेते हैं। तो Himachal Pradesh में पिछले कल 21 Coronavirus के मामले आए हैं, जो कि सुबह छः बजे से शुरू कल आना हुए थे और रात को ग्यारह बजे तक आए हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे जिसमें छः मामले आपके आए हैं कांगड़ा से और छः आए हैं सोलन ज़िला से और चार चार आए हैं मंडी और ऊना ज़िले से। ऊना से एक मामला रात को ग्यारह बजे भी आया, जिसमें से एक मामला हमीरपुर से भी आया, जो कि शायद अब शिमला में शामिल किया जाएगा या हमीरपुर में किया जाएगा, इस पर भी सस्पेंस है, क्योंकि एक किडनी पेशेंट थे जो कि ट्रांसफ़र किए गए थे शिमला के लिए आईजीएमसी, तो वहाँ पे वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो अब देखना है कि ये मामला शिमला ज़िले में लिया जाता है या हमीरपुर ज़िले में लिया जाता है, क्योंकि हमीरपुर में दो तीन दिन से इकतीस, पहले दिन इकतीस मामले आए थे, फिर चौदह या सोलह मामले आए थे पिछले कल, फिर अब एक मामला है। तो थोड़ी रात की खबर है कि वहाँ अभी हमीरपुर से एक ही मामला है, क्योंकि अभी जो कि मंडी से कोई भी मामला नहीं आया था, ऊना से नहीं आया था, अभी फिर से यहाँ पे वापस मामले आ गए हैं। तो ये भी एक दुखद खबर है कि Himachal Pradesh में अब बीस या पच्चीस या इकतीस मामले आ ही रहे आ ही रहे हैं। पिछले दो या तीन दिन में इकसठ से ज़्यादा Coronavirus के मामले हमारे आ चुके हैं। अगर ज़िले की बात की, सॉरी स्टेट की बात की जाए तो यहाँ पे आप कटिंग भी देख सकते हैं, जो कि अमर उजाला न्यूज़पेपर की यहाँ पे रहेगी। मंडी ज़िले से जो पिछले कल चार मामले हैं, जिसमें से तीन एक ही परिवार के हैं, जो कि बल जो कि बल्लड़ भड़ोल से हैं, और साथ में जो कि एक और मामला है चौथा Coronavirus पॉजिटिव का, जो कि बलद्वाड़ा से आया, सरका घाट से आया। तो चार मामले मंडी ज़िले से पिछले कल Coronavirus के आए हैं, जो कि कल सुबह ही आ गए थे, जिसमें से एक ही परिवार के हैं तीन लोग जो कि मुंबई से आए और एक बलद्वाड़ा से हैं। इसके बाद हम जिला वाइज आंकड़ों की बात करेंगे, तो उससे पहले आप कुछ देख लीजिए। यहाँ पे कुल सैंपल की जो कि Himachal Pradesh में टेस्टिंग हुई है वो पच्चीस हज़ार नौ सौ पाँच और कुल संक्रमित जो कि केसेस टोटल हो गए हैं वो वन एटी नाइन है, एक सौ नब्बे हैं, और कुल सक्रिय मामले जो कि एक्टिव है वो एक सौ पच्चीस है और ठीक हुए अब तक वो सतावन है। और यहाँ पे जो कि मृत्यु हुई है तीन और बाहर गए चार, जो कि यहाँ पे अमर उजाला में इकसठ बताए होते हैं, वो बाहर गए समेत जो कि ठीक हुए ऐड किए हुए होते हैं उन्होंने, तो इकसठ आते हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट वाइज एक बार आंकड़ा भी देख लीजिए। जो ये आंकड़ा पॉपअप में देख रही है COVID nineteen India dot O R G website से लिया गया है, ग्यारह घंटे पहले अपडेट हुआ था। इसमें चार मामले शामिल नहीं है, जिसमें एक सोलन ज़िले का शामिल नहीं है और तीन ऊना ज़िले के मामले यहाँ पे शामिल नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे तीन मामले शामिल नहीं है, जो एक सोलन ज़िले का और तीन ऊना ज़िले के यहाँ पे शामिल नहीं किए गए उन्होंने। तो बिलासपुर से सात केसेस आए तो पिछले कल कोई भी नहीं आया। तो कांगड़ा से पिछले कल छः आए तो उनचास एक्टिव केसेस हुए। हमीरपुर में वो मामला शामिल नहीं किया, वो शिमला में किया गया, जो कि हमीरपुर से एक कोरोना पॉजिटिव का था। तो यहाँ पे साठ हमीरपुर से आए हैं और चंबा से तेरह आए हैं और टोटल जो कि पहले से ही आए हैं। और मंडी से पिछले कल चार आए हैं तो एक शिमला से आ गया है और सोलन से पाँच यहाँ पे शो किया है जो कि छः हैं और ऊना से एक शो किया है जो कि तीन है। तो यहाँ पे अब एक्टिव केसेस की बात करें तो ऊना से एक्टिव केसेस की संख्या पाँच हो गई है क्योंकि तीन मामले और यहाँ पे आए हैं तो यहाँ पे जो कि चार हो गए हैं तो चार और यहाँ पे पाँच मामले हैं एक्टिव जो कि सोलन से है और वो सॉरी सोलन से एक्टिव चौदह हो गए हैं और ऊना से पाँच जो कि एक्टिव और सिरमौर से दो और शिमला से एक और मंडी से आठ और कुल्लू से एक और कांगड़ा से पैंतीस और यहाँ पे हमीरपुर से चौवन और चंबा से दो और बिलासपुर से पाँच। तो यहाँ पे मैंने ऊना से पाँच क्यों कहा, क्योंकि यहाँ पे कुछ मामले ऐड नहीं किए गए हैं तो वो उनके समेत जो कि तीन मामले हैं, सॉरी छः हो गए हैं यहाँ पे ऊना से शायद पाँच या छः हो गए, तो यहाँ पे कुछ टाइम बाद पता लग जाएगा जब वेबसाइट अपडेट होगी। और सोलन से तो यहाँ पे चौदह है कि जो यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे छः हो गए, सॉरी ऊना से यहाँ पे पाँच नहीं छः मामले शायद हो गए हैं क्योंकि चार ऊना से आए हैं। तो यहाँ पे देखने वाली बात है, अभी कुछ ही पल में पता लग जाएगा कि जब वेबसाइट अपडेट होएगी कि कितने मामले हैं। और साथ में यहाँ बात करते हैं Himachal Pradesh में नहीं प्राइवेट स्कूलों की फ़ीस बढ़ेगी और Himachal Pradesh में चलेंगी सभी बसें। तो एक जून Himachal Pradesh में HRTC जो कि Public Transport है वो सभी बसें चलेगी और प्राइवेट बसें भी चलेगी जो कि साठ प्रतिशत सवारियों के साथ प्रदेश में चलेगी। और Himachal Pradesh में कॉलेज रहेंगे बंद, अभी नहीं खोलने पर फैसला, जो कि School और कॉलेज है फिलहाल Himachal Pradesh में बंद रहेंगे। स्कूलों में एक जून तक छुट्टी है और दस जून तक कॉलेज में, तो सरकार ने भी कोई भी फैसला नहीं लिया गया है। तो इसमें उनतीस या तीस मई को फैसला लिया जाएगा या तो एक जून के बाद कि School खोले जाएंगे या नहीं खोले जाएंगे। शिमला में सोमवार से खुलेंगी नाई की दुकानें और ब्यूटी पार्लर। शिमला में तो सोमवार से खुल जाएंगे शिमला ज़िले में, इससे पहले ऊना ज़िले में खुल गए थे और कुल्लू में भी। तो यहाँ पे महाराष्ट्र से ट्रेन में आ रहे युवक के युवक की होगी मौत, जिसका होगा Coronavirus टेस्ट। तो यहाँ पे महाराष्ट्र से एक युवक Himachal Pradesh आ रहा था जिसकी रास्ते में ही ट्रेन में मौत हो गई है। तो अभी बॉडी को सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया और उसके बाद उनका Coronavirus टेस्ट कराया जाएगा, जिसमें पता चलेगा कि वो Coronavirus से ही उनकी मौत हुई है या नेचुरल उनकी मृत्यु हुई है। अगर देश और दुनिया की बात करें Coronavirus की, तो मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर के अकॉर्डिंग जो कि आंकड़ा यहाँ पे डिस्प्ले में भी शो कर रहा हूँ जो कि एक्टिव केसेस का, बट अगर बात करें तो एक लाख पच्चीस हज़ार एक सौ एक मामले टोटल हो चुके हैं, जो कि ये वेबसाइट सुबह आठ बजे अपडेट होती है, जो कि पिछले कल का आंकड़ा है home minister of home affair की वेबसाइट के अकॉर्डिंग। और लेटेस्ट आंकड़े की बात करें जो कि COVID nineteen India dot O R G website से लिया गया, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ तेईस मामले हो चुके हैं और तिरपन लाख सतानवे हज़ार सात सौ अठहत्तर पूरे वर्ल्ड में हो चुके हैं। और यहाँ पे इंडिया में अगर बात करें मौतों की मृत्यु की, तो तीन हज़ार आठ सौ अठासठ लोगों की अभी तक मृत्यु हो चुकी है। तो यहाँ पे अगर एक्टिव केसेस की बात करें तो मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स के अकॉर्डिंग तिहत्तर हज़ार एक सौ बासठ केसेस हो चुके हैं और रिकवरी जो कि ठीक हुए चौवन हज़ार तीन सौ पचासी और मौतें तीन हज़ार आठ सौ अठासठ, जो कि आपको पहले से पता है। तो पिछले कल छः हज़ार छः सौ तिरसठ केसेज आए हैं और दो हज़ार पाँच सौ बावन लोग ठीक हो चुके हैं और एक सौ बयालीस लोगों की मृत्यु हुई है। अब छः हज़ार से ऊपर ही केसेज इंडिया में आ रहे हैं। तो साथ में यहाँ पे स्टेट वाइज आप आंकड़ा देख लीजिए, महाराष्ट्र में पिछले कल दो हज़ार छः सौ आठ केसेज आए थे और जो कि एक्टिव केसेज है बत्तीस हज़ार दो सौ नौ केसेज है और जिसमें से साठ लोगों की पिछले कल मृत्यु हुई और जिसमें से एक हज़ार पाँच सौ सत्तर यहाँ पे डेथ पूरी महाराष्ट्र में हो चुकी है, पंद्रह सौ सतहत्तर लोगों की। अगर तमिलनाडु की बात करें, पिछले कल सात सौ उनासठ नए केसेज आए हैं और डेथ पाँच की हुई है तमिलनाडु में। रिकवरी तीन सौ तिरसठ लोगों की हुई है, जो कि मैं सिर्फ आपको पिछले कल का ही बता रहा हूँ आंकड़ा, बाकी आप यहाँ पे डिस्प्ले में शो को देख सकते हैं। तो गुजरात में तीन सौ उनहत्तर कल नए मामले आए थे और सताईस लोगों की मृत्यु हुई थी। दिल्ली में पाँच सौ इक्यानवे नए मामले पिछले कल आए थे और तेईस लोगों की मृत्यु हुई। और राजस्थान में दो सौ अठासठ नए मामले आए हैं और सात लोगों की मृत्यु हुई। मध्य प्रदेश में दो सौ एक मामले आए हैं, जिसमें से नौ लोगों की मृत्यु हुई और एक सौ अठहत्तर ठीक हुए। उत्तर प्रदेश में दो सौ बयासी मामले आए हैं, जिसमें से एटी टू ठीक हुए पिछले कल और तीन की मृत्यु हुई, डिस्चार्ज हुए जो कि। और वेस्ट बंगाल से एक सौ सत्ताईस नए मामले आए जहाँ पे सात ठीक हुए तो चार की मृत्यु हुई पिछले कल। और आंध्र प्रदेश से सैंतालीस नए मामले आए और जहाँ पे अड़तालीस पिछले कल ठीक हुए और एक की मृत्यु हुई। जो कि अगर एक्टिव केसेस की बात की जाए तो महाराष्ट्र में बत्तीस हज़ार दो सौ नौ है, तमिलनाडु में टोटल सात हज़ार नौ सौ सत्रह है, गुजरात में छः हज़ार छः सौ इकहत्तर है, दिल्ली में छः हज़ार चार सौ बारह है और राजस्थान में दो हज़ार सात सौ छियानवे है और मध्य प्रदेश में दो हज़ार आठ सौ तेईस है, उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चार सौ छप्पन है और वेस्ट बंगाल में एक हज़ार नौ सौ नौ है और आंध्र प्रदेश में आठ सौ उनासी मामले हैं। पिछले कल मैंने आपको बताया कि बिहार पंजाब से आगे केसेस के मामले में जा चुका है। देखिए तो बिहार में 228 मामले आए हैं पिछले कल और पंजाब में सिर्फ 16 ही नए Coronavirus के मामले हैं और कर्नाटका में 216 और स्टेट जो यहाँ पे अनडिजाइन तो यहाँ पे नहीं बताया गया तो वहाँ पे 279 और साथ ही में यहाँ पे Himachal Pradesh में जितने मामले आ रहे हैं जो कि पंजाब से भी ज़्यादा आ रहे हैं, हालांकि आबादी पंजाब से कम है। देखिए पंजाब में 2045 मामले, Himachal Pradesh में यहाँ पे कम मामले शो कर रहा है, बट जो केसेस अब ज़्यादा Himachal Pradesh में ज़्यादा आ रहे हैं तो उस हिसाब से बट हिमाचल पंजाब के बराबर पहुँचेगा नहीं रहा है पहुँचेगा, क्योंकि पंजाब तो 2000 के करीब है, ये तो अभी पता नहीं है। बट जो कि बिहार है और स्टेट्स है वो जल्दी Coronavirus के मामले वहाँ पे बढ़ रहे हैं, पंजाब में उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहे। अगर दुनिया की बात करें तो यहाँ पे तिरपन लाख सतानवे हज़ार सात सौ अठहत्तर मामले आए हैं, जहाँ पे अट्ठाईस लाख सॉरी अट्ठाईस लाख नौ हज़ार तीन सौ इक्यावन पेशेंट जो कि एक्टिव केसेस है और मृत्यु हुई है उनकी, उनका आंकड़ा भी आप देख सकते हैं नीचे जो कि यहाँ पे दिया हुआ है तीन लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियानवे लोगों की अभी तक मृत्यु हो चुकी है। और साथ में यहाँ पे देखिए नए केसेस जो कि सबसे ज़्यादा केसेस कहाँ से आए हैं, तो सबसे ज़्यादा केसेस यूएसए से आए हैं और टॉप ट्वेंटी कंट्रीज़ में ही मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि बीसवें नंबर पर नीदरलैंड है, जो कि पाकिस्तान पहले हुआ करता था बट पाकिस्तान के केसेस बढ़ रहे हैं और नीदरलैंड नीचे चला गया। चाइना पिछले कल तक तेरहवें नंबर पे था बट आज ये चौदहवें नंबर पे चला गया और कनाडा तेरहवें नंबर पे आ गया है। अगर बात करें इंडिया और ईरान की, मैंने आपको पाँच दिन पहले बताया था कि इंडिया और ईरान की स्थिति सेम सेम होने वाली है, तो वही बात हो गई है। तो यहाँ पे अगले कल तक अगर आप देखेंगे तो आज शाम या कल सुबह की जब आप न्यूज़ देख रहे होगे तो इंडिया ईरान से आगे चला गया होगा, ईरान ग्यारहवें नंबर पे होगा और इंडिया दसवें नंबर पे Coronavirus के केसेस में होगा। हालांकि ईरान में जो की मृत्यु है जो काफ़ी ज़्यादा हुई है सात हज़ार तीन सौ उनसठ, भारत में तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासठ हुई है। बट जो कि Coronavirus COVID-19 के केसेज है वो भारत ईरान को अगले कल पिछाड़ देगा, क्योंकि ईरान और भारत में अंतर 2000 केसेस का ही है। ईरान में जो कि केसेस प्रतिदिन 2000 आ रहे हैं तो भारत में वहीं पे 6000 केसेस प्रतिदिन आ रहे हैं। साथ में टर्की में भी 1000 केसेस प्रतिदिन आ रहे हैं, जर्मनी में 200 कुछ आ रहे हैं, फ्रांस में 250। तो अब इटली या पाँच चौथे या पाँचवें नंबर पे भारत सिर्फ 15 या 20 दिनों में पहुंचने वाला ही है अगले मंथ तक। तो आपको यहाँ पे देखना होगा टॉप फाइव कंट्रीज़ में इंडिया पहुँच जाएगा अगर ऐसे केसेस इंडिया में आते रहे Coronavirus के। जिस हिसाब से अगर टेस्टिंग होती रही तो केसेस तो आते ही हैं, बट यहाँ पे देखिए रशिया का हाल क्या है। रशिया में पिछले कल तक मौतें काफ़ी कम थी, बट अब इंडिया के करीब करीब मौतें होने वाली है। रशिया में हालांकि केसेस तो काफ़ी ज़्यादा है बट मौतें उतनी ज़्यादा नहीं थी, तो अभी डेथ भी रशिया में काफ़ी तेज़ी से हो रही है। यहाँ पे देखिए चूँकि तीन हज़ार तीन सौ यहाँ पे अट्ठासी लोगों की मृत्यु अभी तक हो चुकी है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन को दबाइएगा।